हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? चलिए स्टार्ट करते हैं आज की worksheet. आज की worksheet है आपकी worksheet number hundred, class fifth की है ये मैथ्स की worksheet. डेट है आपकी ट्वेंटी नाइन OCTOBER. आज की हम worksheet में पढ़ने वाले हैं to find angles around us and classify them. हमारे आसपास जितने भी एंगल्स होते हैं उनको पढ़ना है, उनको फाइंड आउट करना है और साथ ही उनको क्लासीफाई करना है, मतलब डिवाइड करना है। यहाँ पे आपको अपना नाम और यहाँ पे आपको अपने टीचर्स का नेम लिखना है। अब आगे चलते हैं। इसका जो टाइटल है वो है बच्चों बड़ा कोण और छोटा कोण। इसी में हमें क्लासीफाई करना है, ठीक है, कि कौन सा बड़ा कोण है और कौन सा छोटा कोण है। अब आगे चलते हैं। आपने पिछली worksheet में भी देखा कि स्वाति ने तिल्लियों से, तिल्लियों से कोण बनाए थे। पिछली worksheet में जो है स्वाति ने क्या करा था, तिल्लियों से कोण बनाया था। हमने आपको बताया था ना कि आपको तिल्ली लेनी है, बीच में से मोड़नी है और ऐसे फिर रखनी है, फिर पहले ऐसे इस तरीके से रखनी है, फिर उसको धीरे धीरे खोलना है, है ना, इस तरीके से। तो इस तरह से क्या होगा, कोण जो है बड़े होते जाएँगे। स्वाति के दोस्त सुखमन ने तिल्ली से अपना नाम लिखा। स्वाति की एक दोस्त है सुखमन, जिसने कि उस अपना नाम लिखा तिल्ली से। उसने अपने नाम में जो है कोण भी ढूंढा। तो देखिए इस यहाँ पे सुखमन लिखा हुआ है, S U K H M A N, ठीक है। ये हो गई आपके सुखमन की स्पेलिंग और इसमें कोण भी ढूंढे थे उन्होंने। तो कोण अब देख लेते हैं हम कहाँ कहाँ हैं। देखिए बात करते हैं अगर हम एस की, तो एस में देखिए एक कोण ये रहा, एक कोण ये रहा। कोण क्या होते हैं, जहाँ पे दो कोने मिलते हैं, ठीक है, दो कोने मिलते हैं उन्हें हम कोण बोलते हैं। जैसे कि अगर हम सुख की बात करें तो इस तरीके से एस बनता है ना, इस तरीके से एस बनता है। तो देखिए यहाँ पे दो कोण मिल रहे हैं, यहाँ पे भी दो कोने मिल रहे हैं, यहाँ पे भी दो कोने मिल रहे हैं और यहाँ पे भी दो कोने मिल रहे हैं। तो इसी तरीके से यू में भी ये दो कोण हो जाएँगे, के में ये तीन कोण हो जाएँगे। जैसे हम बात करें के की, तो के में तीन कोण होंगे बच्चों, एक ये वाला कोण होगा, एक ये वाला कोण होगा और एक ये वाला कोण होगा, ठीक है। अब आगे चलते हैं एच। तो एच की बात करें तो एच में चार कोण होंगे, ये वाला, ये और ये और ये, ठीक है। अब एम पे आते हैं, एम। तो एम पे जो है देखिए एक कोण ये हो जाएगा, एक कोण ये हो जाएगा और एक कोण ये हो जाएगा, ठीक है बच्चों। तो अब आगे चलते हैं ए। ए ऐसे बनता है, ठीक है ना। तो एक कोण बच्चों ये वाला हो जाएगा, एक ये, एक ये और एक ये और एक ये, मतलब यहाँ पे पांच कोण बनेंगे। अब आगे चलते हैं, आगे देखते हैं कि क्या लिखा है। आप भी अपना नाम अंग्रेजी में लिखिए। आपको अपना नाम अंग्रेजी में लिखना है, जैसे कि आपका नाम रानी है तो आप इस तरीके से लिखेंगे, ठीक है। इस तरीके से आप अपना नाम लिखेंगे, ठीक है। और इसमें छिपे कोण, इसमें छिपे जो कोण होंगे आपको वो आपको बताने हैं, अपनी कॉपी में लिखना है, उसको बनाना है। अब आगे चलते हैं। क्या आप जानते हैं कि जब हम तिल्लियाँ, तिल्लियाँ अंग्रेजी के अक्षर, तिल्लियों से अंग्रेजी का अक्षर एल की तरह खुलते हैं, जब तिल्लियाँ जो है अंग्रेजी के अक्षर एल की तरह खुलती हैं तो उसे हम समकोण क्या कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? समकोण कहते हैं। मतलब जब ये इस तरीके से, ठीक है, सीधी जब खुलती हैं या तो इस तरीके से ऐसे हो सकती हैं, ऐसे हो सकती हैं, या फिर ऐसे हो सकती हैं, है ना, या फिर जो है ऐसे हो सकती हैं। तो ये जो चार एंगल्स होते हैं इन्हें हम समकोण कहते हैं।
अब आगे चलते हैं, प्रत्येक चित्र में एक कोण दिखाया गया है। ये देखिए, ये कोण दिखाया गया है हर एक चित्र में और इस चित्र में बताना है कि आपको कौन सा कोण का है, समकोण है या फिर सम, सॉरी, समकोण से छोटा कोण है या फिर समकोण के बराबर है या फिर समकोण से बड़ा कोण है, तो ये आपको बताना है। तो बच्चों देखिए, ये जो कोण है ये समकोण से छोटा है, ठीक है, क्योंकि जब ये आधा खुल जाएगा तभी तो ये समकोण बनेगा। और इस वाले की अगर हम बात करें, इस वाले की, इस तरीके से ये वाला एंगल पता करना है आपको। तो देखिए, अगर ये सीधी लाइन होती तो ऐसे समकोण होता है, सीधी से ज़्यादा है तो मतलब ये समकोण से बड़ा एंगल है, ठीक है। अब आगे चलते हैं, ये देखिए ये समकोण है क्योंकि ये ऐसे फिर ऐसे है तो ये समकोण है, तो मतलब यहाँ पर टिक लगाएंगे आप इसमें। और ये जो पतंग है ये भी देखिए, ये भी इस तरीके से है तो ये भी समकोण है, ठीक है ना। आगे ये समकोण से छोटा है, ठीक है बच्चों। अब आगे चलते हैं, वाक्य के लेके सुझाव दे रखा है वो देख लेते हैं। समकोण की समझ पक्की करने के लिए बच्चों को अलग अलग जगह पर बनने वाले समकोण मेज, अलमारी के कोने, दीवार आदि के बारे में चर्चा कीजिए। तो बच्चों ये थी आपकी आज की WORKSHEET। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में। बाय बच्चों, टेक केयर।